यार ये आपको समझाने के लिए तो मैं अभी अपने हाथ भी जलवा सकता हूँ, मतलब ये क्या नहीं समझ में आ रहा thermodynamics में, आग लगा देंगे, पर इसको बिल्कुल समझ के रहेंगे कि भाई कैसे thermodynamics काम करती है। चलो यार इस adiabatic process को समझते हैं। इसमें हमारे पास हीट सेम रहती है। अब इस फ्लेम से मैं क्या करूं, अगर एक छोटे बर्तन को गर्म करूं, इसी हीट को यूज करते हुए अगर मैं एक बड़ा बर्तन यूज कर लूं जिसका वॉल्यूम ज्यादा बड़ा है। अब आप ये बताइए कि जो इसके अंदर के जो पार्टिकल रहेंगे, अगर ये इतना बड़ा हो गया और हीट मैं वो चिमनी से हीट दे रहा हूं, है ना, इस, इसी से जला के हीट दे रहा हूं, तो एक्चुअली जो प्रेशर हमारे पास रहेगा, ये इधर से जो प्रेशर इधर की तरफ आ रहा है बहुत जल्दी डाउन चला जाएगा, वो ऐसे नीचे जाएगा।